रात के 1:30 बजे और अभी सुबह सुबह बिंदु को इडली खाने का मन हो रहा है। Unfortunately we didn't get room in this hotel यार। ठंडा हो चुका है, बहुत टायर्डनेस फील हो रहा है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल log with Akhil में, और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अखिलेश। भाई अभी आप लोग देख रहे होंगे नज़ारे बिल्कुल रात के हैं। अभी टाइम हो रहा है 11 बज रहे हैं रात के, और हम जा रहे हैं Deomali. तो हम लोग नाइट ट्रिप पे अभी निकल। Deomali जो है वो ईस्टर्न घाट का एक हिस्सा है और Odisha का सबसे हाईएस्ट माउंटेन पीक है। जी हाँ, और ये जो है Odisha और Andhra Pradesh के बिल्कुल बॉर्डर पे है। तो अभी ऐसा है कि हम लोग अभी ऑफिस से निकले थे शाम में सब लोग, और हमारा 9 से 11 का मीटिंग था। मीटिंग ओवर करने के बाद हम लोग हैं उत्तम दा के यहाँ, मैं, दिनेश, आरतो और बिंदु। तो हम लोग यहाँ से निकलेंगे। Deomali जो है वो हमारे Bhubaneswar से तकरीबन 500 किलोमीटर दूर है। इसको हम लोग कवर करने वाले हैं लगभग 9 से 10 घंटे के बीच में। प्लान कुछ ऐसा है कि हम लोग Bhubaneswar से निकलेंगे, अभी जैसा मैंने बताया कि 11 बज रहे हैं, 11:30 12 बजे के आसपास निकलेंगे। यहाँ से हम लोग सबसे पहले पहुँचेंगे खोरधा रोड होते हुए Srikakulam, जो कि है तकरीबन 350 किलोमीटर। और उसके बाद हम लोग वहाँ से लेंगे राइट, सीधा पहुँचेंगे Deomali, जो कि है लगभग 150 किलोमीटर। और भाई साहब ये जो साउथ से जो रास्ता है ना, वो बिल्कुल पहाड़ियाँ और ये ऐसे, मतलब वो जो घाटी है ना, सबसे ज़्यादा मज़ा इस पूरे ट्रिप का वहीं पे आने वाला है। और अभी जो ठंड का मौसम है और Deomali की पहाड़ियों पे जो भाई साहब जो फॉग बने होंगे और जो वहाँ का सनराइज़ और सनसेट का माहौल है, वो मैं बयां नहीं कर सकता, वो आपको जाके ही वहाँ दिखाऊंगा। तो चलो इस ट्रिप में बने रहो और Deomali में मिलते हैं आप लोगों के साथ। और बीच में आप लोगों से बात होती रहेगी, कुछ अगर खास मिलेगा तो आपको वो भी दिखाएंगे। तो so stay tuned. Finally trip is on, आ गए हैं सब लोग। पीछे देखो, इधर हमारे DRS भाई पूरा एक्साइटेड है। तो ये एक गाड़ी है डिज़ायर और दूसरी है चंद्रा सर की गाड़ी डस्टर। ये दोनों गाड़ियां हैं जिससे हम लोग जाने वाले हैं। ये गाड़ी ड्राइव करेंगे उत्तम सर और ये गाड़ी ड्राइव करेंगे चंद्रा सर। तो अब गाड़ी में हम लोग बैठते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों से बात होती है गाड़ी के अंदर। कौन कौन है? अच्छा बिंदु उसमें है। हे हाय हाय
हाय।
और ये हमारे उत्तम दा। हाय। तो भाई ट्रिप हमारा स्टार्ट हो गया। आगे आगे चंद्रा सर की गाड़ी जा रही है।
चोख लड़ जावे सारी रात नींद ना आवे, तैनू बड़ा तड़पावे, दिल चैन कहीं ना पावे बावे बावे। चोख लड़ जावे सारी रात नींद ना आवे, तैनू बड़ा तड़पावे, दिल चैन कहीं ना पावे बावे।
तो भाई साहब हम लोग पहुंच गए हैं अन्नपूर्णा ढाबा।
तो यहाँ पे हम सभी करेंगे थोड़ा रेस्ट और डिनर करते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम लोग गाड़ी में बैठे हुए थे।
आजा आजा आजा।
तो चलो देखते हैं होटल में क्या क्या है।
क्या है यहाँ पे खाने के लिए?
मशरूम होगा, वेज होगा, सॉरी चना मसाला होगा और पनीर होगा।
सही बात, होटल है, होटल है।
हाँ
ठीक बोल रहा, एक लाइन में पूरा मेन्यू बता दिया आएगा।
भाई, जो सुना वही बोला ना।
ठीक है, तो क्या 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 खा गया? ये जगह कौन सा सर? अभी we are about to reach Berhampur ना? हाँ, तो बीच में ये ढाबा है अन्नपूर्णा, जहाँ पे हम लोगों ने अभी रात का खाने का इंतजाम किया। कितने बजे अभी? रात के 1:30 बजे। 1:30 बजे भाई, ये it's 1:46, तो नाश्ता ही है सुबह का।
Mini breakfast.
हाँ, मिनी ब्रेकफास्ट है। हिले थोड़ा सा।
अरे उसका बैटरी चार्ज खत्म हो रहा है, वो रिचार्ज हो रहा है।
Let's start, let's start.
हम सब ने खाना वाना खा के अपना ट्रिप फिर से रिज्यूम कर लिया है और हम लोग Srikakulam पहुंच जाएंगे 2 से 3 घंटे में। और भाई ये कोहरा देखो, चारों साइड घना कोहरा और बिल्कुल ठंड वैसी। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हो कि ये ट्रिप कितना रोमांचक होने वाला है। और सोचो Deomali जाने समय अगर ऐसा कोहरा रहा तो क्या माहौल होगा भाई, नज़ारे अलग ही होंगे। एंजॉय कर रहे हैं हम लोग यह Journey.
भाई बज गए हैं अभी सुबह के 5 और हम लोग पहुंच गए हैं Srikakulam. 5 बज गए ना, 5:30 और अभी हम लोग पहुंचे हैं Srikakulam. तो प्लान में थोड़ा सा चेंज है, अभी हम लोग डायरेक्ट Deomali नहीं जा रहे हैं, अभी हम लोग यहाँ होटल लेंगे, चेकआउट करेंगे। अभी बस हम लोग यहाँ रुके हुए हैं चाय के लिए। और अभी सुबह सुबह बिंदु को इडली खाने का मन हो रहा है। बिंदु इडली
हाँ खाएंगे। इडली बड़ा।
और भाई होटल में जाके पहले आराम करना है, चेक इन करके।
चॉइस खराब। भूख लग रहा है, तू मत खा, मैं खा ले।
ना क्या, मैं क्यों नहीं खाऊं?
नहीं नहीं, मेरा this is my turn.
वो क्या है?
सब्जी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, एक और, हाँ एक प्लेट।
ଭଲ ଲାଗୁଛି ଯେ ମୁଁ ଏ ପେଟ ହେଲେ ପୁରା ଟାଇଟ୍ ଅଛି, ଆଉ ହେଲେ ଖାଇଲେ ଆଉ अभी खाएंगे तो अब रुक नहीं पाएंगे।
ये देखा गया Photo photo photo.
और इसे कैसे भूल सकते हैं, हमारी मोहब्बत, सुबह की पहली चाय।
सनराइज।
जो कि है Srikakulam में। अभी सुबह के 6 बज रहे हैं और देखो कैसा अंधेरा छाया हुआ है यहाँ पे। आज यहाँ पे पोंगल भी हो रहा है, तो इस वजह से काफ़ी चारों साइड धुआं भरा हुआ है। हर जगह पे लकड़ियाँ जलाई जा रही है, काठ को एक साथ जलाया जा रहा है। तो हम लोग तो भी यहाँ पहुँचे हैं, चलो अंदर चलते हैं, देखते हैं। Unfortunately we didn't get room in this hotel यार, बैड लक। अभी किसी और होटल में देखते हैं। एक्चुअली हम लोगों को 8 लोगों के लिए रूम चाहिए, तो ये नहीं हो पा रहा है। तो होटल सनराइज़ में तो नहीं हो पाया। अभी देखते हैं किसी और होटल में अगर हो पाता है तो हम लोग चेक इन करेंगे और थोड़ा फ्रेश होंगे।
हम लोगों को होटल सनराइज में रूम नहीं मिला तो ऑनलाइन ही हम लोगों ने देखा एक होटल था, ए होटल, जहाँ पे हमें रूम मिला, तो हम लोग वहीं जा रहे हैं अभी।
अच्छा, हे हाय।
हाय।
<laughs> रात भर जगा हुआ है लड़का, देखो। खुल जा सिम सिम, देखा जादू। ये इस होटल का रिसेप्शन एरिया है, ये वेटिंग। तो हम लोगों ने यहाँ पे 4 रूम लिए हुए हैं। एक छोटा सा वेटिंग यहाँ पे भी है। ये और ये दोनों रूम हमारा है। ओए, ये रूम का एक छोटा सा टूर देता हूँ आपको। तो ये देखो, ये है बेड, एक सोफा है, चेयर, छोटा सा टेबल, इधर है टीवी, इधर एक कबर्ड दिया हुआ है, मिरर है, एसी है, लैंडलाइन फ़ोन जो कि रिसेप्शन से कांटेक्ट करने के लिए है, और ये है इसका वॉशरूम। गीजर नहीं है भाई इसमें। भाई ये देखो कैसे सड़कें भींगी हुई हैं। ये Andhra Pradesh में Srikakulam जगह है, यहीं से हम लोग फिर Deomali के लिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे इसलिए रुक गए क्योंकि हम लोग रात भर Journey करके आए, रात भर सब लोग जगे हुए थे, और फिर यहाँ से अभी Deomali जाने में कम से कम 3 से 4 घंटे लगेंगे, तो फिर वो बहुत हरासमेंट हो जाता और रिस्क हो जाता, क्योंकि फॉग आप देख ही सकते हो कितना ज़्यादा फॉग है। तो इस फॉग से बचने के लिए हम लोगों ने प्लान किया कि हम लोग यहीं पे चेक इन कर लेते हैं, थोड़ा रेस्ट भी हो जाएगा और उसके बाद फिर डायरेक्ट हम लोग Deomali के लिए निकलेंगे, तो थोड़ा सा कन्वीनियंट हो जाएगा वो हम सब के लिए। तो यही प्लान है। इतना स्मोक हो रहा है जैसे लग रहा है बारिश हो रहा है यहाँ पे, ओस की बूंदें बिल्कुल शरीर पे ऐसे लग रही है। काफ़ी ठंडा हो चुका है। पीछे देखो आग जल रहा है भाई, मज़ा आ रहा है यहाँ पे आग के पास। तो अभी हम लोगों ने होटल में चेक इन कर लिया, अभी थोड़ी देर सोएंगे हम लोग, उसके बाद फिर लंच वंच करके प्लान है कि अब हम लोग Deomali जाएंगे और शाम वहीं पे बिताएंगे और फिर रात में वहाँ से वापस होटल आएंगे और उसके बाद जो थोड़े बहुत आराम करना करेंगे और उसके बाद फिर कल हम लोग चेकआउट करेंगे। तो अभी बहुत सारा प्लान है, तो अभी तो सबसे पहले हम लोग आराम करेंगे और उसके बाद देखते हैं आगे। तो भाई अभी बज गए हैं 8, चेक इन वेक इन करके थोड़ा रेस्ट वेस्ट लेके अभी जा रहा हूँ नहाने, नहा के थोड़ा सोऊंगा और उसके बाद फिर हम लोग लगभग 12 बजे का प्लान है कि हम लोग Deomali के लिए निकलेंगे। तो चलो सबसे पहले मैं नहा लेता हूँ और उसके बाद थोड़ा सो लेते हैं, क्योंकि रात भर का जगे हुए हैं, <clears throat> बहुत थकान लग रहा है, बहुत टायर्डनेस फील हो रहा है। और फिर लंच करके Deomali के लिए निकलते हैं। सीन कुछ ऐसा है कि हम लोग हो गए हैं अभी तैयार, बज रहा है 12:30 और अब हम लोग निकल रहे हैं Deomali के लिए। ये देखो हम दोनों रेड रेड पहने हैं। वो इंसिडेंस हुआ, लगभग सारे लोगों ने रेड ही पहन लिया है। तो भाई अभी होटल से हम लोग निकल रहे हैं, सामान वगैरह होटल में ही रख दिया है, बस कीज और ट्राइपॉड वगैरह लेके निकल रहे हैं। अभी आर्तो और बाकी लोग नीचे चले गए, मैं और दिनेश सिर्फ ऊपर बचे हुए हैं, लिफ्ट का वेट कर रहे हैं क्योंकि इस लिफ्ट में एक एट ए टाइम 3 पर्सन ही अलाउड है। तो लिफ्ट आता है, उसके बाद नीचे जाएंगे और फिर स्टार्ट होगा भाई हमारा रोड ट्रिप टू Deomali. तो चलो अभी गाड़ी में दिखाते हैं आगे का।
Ground floor.
ये भाई आ गए हम लोग ग्राउंड फ्लोर, अभी जा रहे हैं बाहर गाड़ी के पास। ओ पार्किंग यहाँ पे है। तो ये देखो हमारी दोनों गाड़ियाँ लगी हुई हैं, ये चंद्रा सर की डस्टर और ये उत्तम दा का डिजायर। बैग पीछे डाल दो बूंदी भी तो पीछे, बैग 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 बैग।
ऑल गुड दादा।
All good.
तो भाई पुराने चेहरे फिर से इस कार में, आर्तव, दीप्ति और हमारे उत्तम दा। कितना टाइम लग जाएगा तो वहां जाने में हम लोग को?
4 घंटा।
4 घंटा भाई साहब, 4 घंटे का ये ट्रिप होने वाला है।
बैठ गए सब।
तो अभी हम लोग बीच में रुक रहे हैं ऐसे ही नॉर्मल चाय पानी के लिए, क्योंकि हम लोग डायरेक्टली रूम से निकल गए थे, नाश्ता सुबह ही किया हुआ था, तो थोड़ा सबको भूख और प्यास वगैरह लग रहा था। तो अभी हम लोग बस गाड़ी से उतरेंगे, 5 मिनट का ब्रेक, नारियल पानी और थोड़े बहुत स्नैक्स वगैरह लेंगे, और उसके बाद क्योंकि यहाँ से फिर हम लोग डायरेक्टली निकल जाएंगे।